हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं AEC 1 English semester 1 के vvi questions के बारे में। ऐसे क्वेश्चन जो आपके एग्जामिनेशन के दौरान दोस्तों आपको मोस्ट रूप से मिलने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज का क्वेश्चन जानते हैं, उसके बाद हम लोग उसको डील करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आपका इस प्रकार से, पहला क्वेश्चन आपका कि write a report for your college magazine describing a cultural fest held in your school in which various college of your city took part. क्या करना है कि आपको अपने कॉलेज के मैगजीन में क्या करना है दोस्तों, एक रिपोर्ट लिखना है। क्या करना है, एक रिपोर्ट लिखना है कि आपके स्कूल में, आपके कॉलेज में कल्चरल फेस्टिवल हुआ था, सांस्कृतिक कार्यक्रम हुआ था, जिसमें से अनेकों स्कूल ने इसमें से भाग लिया था, है ना। तो उसके बारे में क्या करना है, आपको डिस्क्राइब करना है। अब देखिए यहाँ पे बात आता है report writing का। तो report writing मतलब क्या होता है, report writing मतलब होता है बीते हुए घटनाओं के बारे में, बीते हुए घटनाओं के बारे में सूचना देना, विस्तृत रूप से जानकारी देना ही क्या कहलाता है, रिपोर्ट कहलाता है। क्या कहलाता है, रिपोर्ट कहलाता है। तो यहाँ पर रिपोर्ट लिखने के लिए बोला कि कल्चरल फेस्टिवल हुआ था आपके स्कूल में या तो कॉलेज में, तो उसके बारे में बताना कि कैसे कैसे हुआ था, ठीक है। तो आज हम लोग जानते हैं कि कैसे हम लोग रिपोर्ट लिखते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको रिपोर्ट लिखने के लिए आएगा। ऐसे इंग्लिश की अगर बात करें सेमेस्टर 1 में, तो वहाँ पे आपको रिपोर्ट लिखने के लिए आएगा, ठीक है। चाहे वो किसी प्रकार का भी रिपोर्ट क्यों ना हो, बिल्कुल सेम तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि कैसे आपको लिखना है। देखिए इस प्रकार से वहाँ ऊपर आपको रिपोर्ट, अ, report writing लिखा हुआ रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन आपका दिया हुआ रहेगा। तो क्वेश्चन देने के बाद जो है ना, आपको वहाँ पे टैग देना है बीच में कल्चरल फेस्ट का। क्या करना है, कल्चरल फेस्ट का जो है ना आपको टैग देना है वहाँ पे, ठीक है। अब बोल्ड लेटर में और कैपिटल लेटर में आपको लिखना पड़ेगा कल्चरल फेस्ट है, तो कल्चरल फेस्टिवल भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपको एड्रेस देना है, क्या करना है, एड्रेस देना और डेट डालना है, ठीक है। देखिए जिस, जिस प्रकार से मैंने दिया है, और दोनों साइड से गैपिंग आपको नेसेसरी रूप से छोड़ना है, ठीक है। जिस प्रकार से गैपिंग मैंने छोड़ा उस प्रकार से गैपिंग आपको भी छोड़ना है, मार्जिन छोड़ना है, ठीक है। क्योंकि जब हम लोग रिपोर्ट लिखते हैं ना, लेटर राइटिंग करते हैं ना, उसमें फॉर्मेट पे वो नंबर देता है। अगर फॉर्मेट आपका बढ़िया नहीं रहेगा तो उसमें नंबर मिलेगा नहीं, ठीक है। तो आपको करना पड़ेगा कि फॉर्मेट दोनों साइड से छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे एड्रेस होने के बाद, डेट देने के बाद आपको वहाँ पे लिखना पड़ेगा कि कब ये फेस्टिवल हुआ था। अब देखिए यहाँ से क्या करना है, आपको स्टार्ट करना है कि किस प्रकार से प्रोग्राम आपका स्टार्ट हुआ था और कब हुआ था, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखना है कि ऑन 22 नवंबर 2023 a colourful and memorable cultural fest was organized in our college. This event was all day long and was held in the auditorium of our school. In the mega event, many colleges from our city took part. Means बताया गया कि 22 नवंबर 2023 को हमारे कॉलेज में क्या हुआ था, एक बड़ा कल्चरल फेस्टिवल हुआ था, मीन्स सांस्कृतिक कार्यक्रम हुआ था। और ये जो कार्यक्रम था दोस्तों वो दिन भर का कार्यक्रम था। मीन्स ये कार्यक्रम पूरे स्टार्टिंग 9 बजे से शुरू हुआ और 5 बजे तक खत्म हुआ था, मतलब पूरा दिन भर तक ये कार्यक्रम चला था। और ये कहाँ हुआ था, हमारे कॉलेज के ऑडिटोरियम में हुआ था। कहाँ पे, हमारे कॉलेज के ऑडिटोरियम में हुआ था, ठीक है। बोला गया कि इस मेगा इवेंट में, मीन्स ये जो इवेंट हुआ था, कार्यक्रम जो हुआ था, इस इवेंट में जो है ना हमारे सिटी के, हमारे शहर के जितने भी कॉलेज थे, जितने भी कॉलेज के विद्यार्थी थे, सभी ने क्या किया था, इसमें भाग लिया था, ठीक है। तो यहाँ तक आपको बता देना, बिल्कुल सेम तरीके से लिखना है दोस्तों, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोग उल्टा सीधा करके लिखोगे, अगर आप लोग फॉर्मेट बना के नहीं लिखोगे, मार्जिन छोड़ के नहीं लिखोगे, तो वहाँ पे एग्जामिनर जो है ना वो नंबर देगा नहीं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले करना चीज़ है कि आपको मार्जिन वहाँ पे दे देना है, फॉर्मेट बनाना है, उसके बाद ही आपको बढ़िया से लिखना है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद जो है आपको बताना है कि किस प्रकार से प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था। यहाँ पे सार हम लोगों ने दे दिया उसका, है ना, सारांश के रूप में बता दिया। आपको बताना है डिटेल से कि प्रोग्राम कैसे स्टार्ट हुआ था और कब स्टार्ट हुआ था, उसमें कितने लोग आए थे, क्या क्या हुआ था, उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो देखिए बताया जाता है कि the the cultural festival function was celebrated on 22 November 2023 in the auditorium of our college. देखिए बोला गया ना कि ये जो cultural festival था, सांस्कृतिक कार्यक्रम जो था, वो कब सेलिब्रेट किया गया, तो 22 नवंबर 2023 को हमारे कॉलेज के ऑडिटोरियम में जो है ना, हमारे कॉलेज के ऑडिटोरियम मतलब जानते हैं फील्ड वगैरह जो होता है ना, उसमें से क्या किया गया, मनाया गया। आगे बोला गया कि many students, teachers, press reporters and villagers were present there. उस समय जो है उस इवेंट के दौरान जो है वहाँ पे बहुत सारे विद्यार्थी मौजूद थे, बहुत सारे शिक्षक मौजूद थे, प्रेस रिपोर्टर्स थे, उसके साथ साथ वहाँ पे गांव वाले भी क्या थे, मौजूद थे। मान लीजिए कोई घटना होगा, कोई कार्यक्रम होगा, तो वहाँ पे लोग को बुलाया जाता है, अतिथिगण को बुलाया जाता है, है ना, पेरेंट्स को बुलाया जाता है, बच्चों को बुलाया जाता है। तो इस प्रोग्राम में जो है ना स्टूडेंट भी शामिल थे, टीचर भी शामिल थे, प्रेस रिपोर्टर्स भी शामिल थे और विलेजर्स भी शामिल थे। आगे बताया गया है कि the program was started from nine A M to five P M. देखिए बोला जा रहा है ना कि ये जो प्रोग्राम था वो कब स्टार्ट हुआ था, 9 बजे से स्टार्ट हुआ था, 9 बजे सुबह से स्टार्ट हुआ और 5 बजे शाम तक जो है ना ये प्रोग्राम चला था। आगे बोला गया है the entire auditorium was decorated with balloons and poster. बोला गया है कि इंटायर ऑडिटोरियम, ऑडिटोरियम का मतलब वहाँ पे जो फील्ड जो था, ठीक है, वो पूरे तरीके से सजा हुआ था, किससे, बलून्स से और पोस्टर से, है ना। पोस्टर लगाया गया था, शिक्षा के बारे में बताया गया था, सफलता ही बोला जाता ना कि शिक्षा ही सफलता की कुंजी ऐसा करके मतलब जो है ना वो लगाया गया था, पोस्टर्स वहाँ पे लगाए गए थे और बलून से उसको जो है ना पूरा सजा दिया गया था। आगे है कि the education minister of Jharkhand Mrs Neeraj Yadav was the chief guest who inaugurated the day along the colorful function by lighting a candle before the statue of goddess Saraswati माँ। ठीक है, देखिए बोला गया है कि हमारे झारखंड के एजुकेशन मिनिस्टर, शिक्षा मंत्री जो है नीरज यादव, वो हमारे यहाँ के चीफ गेस्ट थे। यहाँ के कौन थे? चीफ गेस्ट थे, जिन्होंने क्या किया, ये दिन का शुरुआत जो है ये दिन का शुरुआत जो है वह सरस्वती माँ के प्रतिमा के सामने कैंडल जला करके किया था। मीन्स इस दिन का जो इवेंट का शुरुआत जो है वो कहाँ से किया था, कैंडल जला के। उसके बाद बोला क्या है कि Mrs Neera Yadav gave a bold speech on the importance of education. उसके बाद नीरा यादव जो थी, शिक्षा मंत्री जो थी, उन्होंने क्या किया, इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन के बारे में, शिक्षा के महत्व के बारे में क्या किया, एक बोल्ड स्पीच दिया, मीन्स स्पीच मीन्स भाषण दिया, ठीक है। She told that education is the key of success. उन्होंने कहा कि education is the key of success, की एजुकेशन जो होता है, शिक्षा जो होता है वो क्या होता है, सफलता की कुंज, कुंजी होता है, ठीक है। अगर आपके पास शिक्षा है तो आप सफलता प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आगे बताया गया कि there were many cultural programme on this day, और उस दिन जो है बहुत सारे कल्चरल प्रोग्राम हुए थे, सच एज ग्रुप डांस हुआ था, ग्रुप सॉन्ग्स हुआ था, एक्ट प्ले हुआ था, मीन्स नाटक वगैरह, ये सब कार्यक्रम जो है उस दिन हुआ था। जिन्होंने आपको मैंने बताया था कि इस दिन जो है बहुत सारे स्कूल उन्होंने यहाँ पे भाग लिया था, सारे स्कूल ने मिल करके क्या किया था, ये प्रोग्राम में हिस्सा लिया था, भाग लिया था, ठीक है। आगे बताया जाता है कि the programme was successful and wonderful. ये जो प्रोग्राम रहा वो कैसा रहा, मीन्स वंडरफुल था। वंडरफुल मतलब सक्सेसफुल था, सफलतापूर्वक हो गया और वंडरफुल था, ठीक है। देखिए इसके बाद बोला गया at last the principal of our college thanked all the guest as well as sweet were distributed among the student. बोला गया ना दोस्तों कि हमारे स्कूल के जो प्रिंसिपल थे, हमारे कॉलेज के जो प्रिंसिपल थे, उन्होंने क्या किया, सारे गेस्टों को जो है ना धन्यवाद दिया, चाहे वो चीफ गेस्ट हो, चाहे वो स्टूडेंट हो, विलेजर्स हो, ठीक है, सभी को उन्होंने क्या किया, धन्यवाद दिया। As well as sweets were distributed among the student, और वहाँ पे मिठाइयाँ जो है ना सभी लोगों के बीच में बांटा गया। यहाँ पे स्टूडेंट है, वहाँ पे आप लोग सारे स्टूडेंट सारे के बीच में बांटा गया, ठीक है, सिर्फ स्टूडेंटों को नहीं, सारे लोगों को जो है ना वहाँ पे मिठाइयाँ बांटी गई, ठीक है। It was really a memorable day for us, और ये जो था ना दोस्तों हमारे जीवन का क्या था, मेमोरेबल दिन था, मेमोरेबल मतलब यादगार दिन रहा, ठीक है। आगे बोला गया I can never forget this day in my life, और मैं ये दिन को जो है ना अपने लाइफ में कभी नहीं भूलूंगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है दोस्तों, याद करके आना है, मतलब आपको समझना है बस, ठीक है, और समझ करके वहाँ पे लिखना है, ऐसा नहीं है कि आपको रटना है तो, ठीक है, समझ जाना है कि क्या कैसे लिखेंगे कैसे नहीं लिखेंगे, उस प्रकार से आपको वहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये रिपोर्ट जो आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से हम लोग रिपोर्ट लिखेंगे, है ना। अगर आपको इसका PDF चाहिए होगा तो PDF के लिए टेलीग्राम या तो WhatsApp Group में ज्वाइन हो जाए और मुझे मैसेज करें, ठीक है। उसके साथ साथ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लें, क्योंकि AEC English का और भी वीडियो आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो मिलता है इस वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।